दोस्तों, किसानों ने अपने ट्रैक्टर मार्च का ट्रेलर दिखाना शुरू कर दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ट्रेलर जो है किसानों का ट्रैक्टर मार्च का, ट्रॉलियों का, वो दिखाना सरकार को शुरू कर दिया गया है। यकीन नहीं हो रहा है तो आप इस वीडियो को देखिए कैसे किसानों की तरफ से एक मार्च निकाला गया है। तेरह तारीख को दिल्ली के अंदर कूच करने से पहले किसान जो है पूरी तैयारियां करते हुए एक मार्च निकालते हुए नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि दिल्ली दूर नहीं है, अगर सरकार ने उनकी मांग, उनके डिमांड्स नहीं पूरे किए तो यही ट्रैक्टर जो मार्च कर रहा है गांव में हरियाणा के अंदर, वो सारे ट्रैक्टर्स जो है ट्रॉलियों के साथ दिल्ली में संसद भवन का घेराव करेंगे। क्योंकि किसानों की तरफ से ऐलान कर दिया गया है दोस्तों कि वो तेरह फरवरी को संसद भवन का घेराव करेंगे, जिसकी ताजा तरीन वीडियो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कैसे दिल्ली के कई बॉर्डर्स पर इस वक्त बहुत ही भयंकर जाम लगा हुआ है किसानों के आंदोलन की वजह से। आज किसान जगह-जगह प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन आखिरी अल्टीमेटम तेरह फरवरी का दिया है कि सरकार ने अगर उनकी बात नहीं सुनी, उनकी बातों को अनसुना किया, तो ऐसे ही ट्रैक्टरों के साथ जो है हम दिल्ली कूच करेंगे और दिल्ली में संसद भवन का घेराव करेंगे। यही नहीं दोस्तों, आज तो बॉर्डर्स को भी बंद कर दिया गया है, बॉर्डर्स को घेर दिया गया है, जाम कर दिया गया है, हाईवे को भी बंद कर दिया गया है। ये भी इस वक्त जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि किसानों के प्रदर्शन की वजह से बॉर्डर्स को बंद करने का आनन फानन में पुलिस को जो है आदेश दिया गया और पुलिस ने बॉर्डर्स को बंद कर दिया है। किसानों ने एक बार फिर से अपना ट्रैक्टर मार्च का ट्रेलर जो है वो दिखाना शुरू कर दिया है। हरियाणा में किसानों के साथ जो है किसान समुदाय अपनी अपनी गाड़ी, अपनी अपनी व्हीकल्स के साथ फ्लैग मार्च करते हुए नजर आ रहे हैं किसानों का झंडा लेकर। तमाम लोग जो है किसान संगठन से जुड़े हुए, चाहे वो ट्रैक्टर हो, गाड़ी हो, वो सब लोग इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद में ट्रैक्टर के साथ मार्च कर रहे हैं। दिल्ली घेरने से पहले की तैयारियां करते हुए दिखाई दे रहे हैं। गांव सवेरा पेज से इस वीडियो को शेयर करते हुए जानकारी साझा की गई है कि हरियाणा पंजाब के गांव में किसान आंदोलन का उबाल जो है वो तेजी से उछाल मार रहा है। तेरह फरवरी को होगा दिल्ली में धमाल। इस तरीके की बातें गांव सवेरा पेज जो लगातार किसानों के मुद्दों को लेकर जानकारी साझा करते रहते हैं, वो इस वक्त जानकारी साझा कर रहे हैं कि कैसे जो है इन लोगों ने पूरी तैयारी कर दी है।
और तैयारियों का जो पूरा नज़ारा है वो आप साफ तौर पर इन वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि किसानों को जागरूक करने के लिए तरह-तरह से, जी हाँ, मंच सजाए जा रहे हैं और मंच सजाकर एक दूसरे लोगों को जागरूक करने की कोशिश की जा रही है कि कैसे किसानों के साथ छलावा हुआ है, किसानों की बात नहीं मानी गई है, किसानों के पूरे जो डिमांड्स थे उसको नजरअंदाज किया है, जिस वजह से राकेश टिकैत और कई किसान संगठनों ने ये ऐलान किया है कि अब दिल्ली दूर नहीं है, दिल्ली में दस्तक देने के लिए उन्होंने पूरी तैयारी कर ली है। सरकार आगे का क्या रणनीति बनाती है, किस तरीके से इस पूरे आंदोलन प्रदर्शन को रोकने की कोशिश करती है, ये देखना दिलचस्प होगा। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।